जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ किसी भी देवी देवता को अपने घर में जागृत कैसे करें, कौन सा भोग लगाएं, कौन सा मंत्र जपें, पाँच दिन में आपके घर में देवी देवता जागृत होंगे हंड्रेड परसेंट। जी हाँ भक्तों, जो जो लोग अपने घर में माँ काली को जागृत करना चाहते हैं या माता दुर्गा को जागृत करना चाहते हैं या भगवान शिव को जागृत करना चाहते हैं, तो वही लोग ये एक कार्य ज़रूर करें। और यहाँ पे मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगी, सिर्फ आपको एक मंत्र बताऊंगी, जिस मंत्र से आपके घर में वो देवी देवता जागृत होगा जिसको भी आप जागृत करना चाहते हैं। और उसके साथ मैं आप लोगों को एक छोटा सा भोग बताऊंगी जो आपको मतलब पाँच दिन तक लगातार अपने घर में देवी देवता को देना होगा कपूर के ऊपर। अगर आप ये भोग कपूर के ऊपर देंगे और ये मंत्र जपेंगे तो दोस्तों आप देखो, यकीन मानो या मत मानो, मुझे उससे कोई नहीं है, लेकिन मैं आपको पाँच दिन दे रही हूँ। आप पाँच दिन कंटिन्यू ये भोग लगाओ और इस मंत्र को जपो। फिर उसके बाद आप देखना कि आपके घर में कौन सा देवी देवता जागृत है। भाई जिसको आप करना चाहोगे वही जागृत होगा और कोई नहीं होने वाला। काली माता को जागृत करना चाहोगे तो माता काली जागृत होगी। अब जब जागृति होगी तो आपको कैसे पता चलेगा वो भी बताऊंगी वीडियो में। अभी आपको क्या करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है। अगर आप इसे लास्ट तक देखेंगे तभी आपकी समझ में आएगा। अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखेंगे तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। और मैं आपको पूरी जानकारी के साथ वीडियो में बताऊंगी। पर बताने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो मैं आप लोगों को सबसे पहले बता देती हूँ मंत्र, ठीक है। मंत्र मैं आपको सामने स्क्रीन पे दिखा रही हूँ, आप मंत्र देख लो। इस मंत्र का आपको जाप करना है। जिस भी देवी देवता को आप अपने घर में जागृत करना चाहते हैं तो मात्र पाँच दिन में आपके घर के अंदर वो देवी देवता जागृत होगा जिसको आप करना चाहते हो। जो मैं मंत्र दे रही हूँ ये बहुत पावरफुल मंत्र है और उसके बाद बताऊंगी कि आपको भोग में क्या लगाना है और कैसे लगाना है, ठीक है। तो पहले आप मंत्र सामने स्क्रीन पे देख लो। तो भक्तों, आप लोगों को सामने स्क्रीन पे मंत्र दिख रहा है, पवला पवला एकासी केला एकासी नर मनमना हड़ले पवनानी स्वामी तत्व दे जो ना दे तो माता शमशानी की दुहाई। ठीक है जी, ये थोड़ा सा इसकी जो वर्ड है वो थोड़े से कठिन है, लेकिन आप दो तीन दिन कंटिन्यू इसको जपो तो ये अच्छे से आपको याद हो जाएगा। आप एक एक लाइन को करके याद करोगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। ठीक है, तो मंत्र मैंने आपको दे दिया है। हम मैं आपको बता देती हूँ आपको भोग क्या देना है। तो देखिए, जब हमें किसी भी देवी को या देवता को अपने घर में जागृत करना हो, मतलब मान लीजिए भाई जिसकी पूजा हम कर रहे हैं, जैसे काली माता हो और कोई भी देवी देवता हो, तो भाई जिसकी हम पूजा कर रहे हैं और हम उसी को जागृत करना चाहते हैं, जैसे मैं माता काली को जागृत करना चाहती हूँ तो मैं ये मंत्र तो जपूँगी जपूँगी, ठीक है। और मैं भोग में क्या दूँगी, भोग में आपको कुछ भी नहीं देना है। तीन या चार आप कपूर लेना, ठीक है, तीन चार कपूर लेना अपने घर के मंदिर में, जिसमें भी आप माता को पहले से ऑलरेडी भोग लगाते हैं उसी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके पास चाहे खप्पर हो, हवन कुंड हो, कुछ भी चीज़ हो जिसमें आप पहले से भोग लगाते हो उसी में आपको देना है। तो क्या देना है, सबसे पहले आपको जिस जिस देवी देवता को आप जागृत करने चा, चाहते हैं उस उसके नाम से एक बतासा दो लौंग आपको चढ़ाना है। जैसे मान लो मैं माता काली को करना चाहती हूँ और मैं भैरव बाबा को करना चाहती हूँ, ठीक है, मेरी ये दो चीज़ है, तो मैं इन दोनों का ही भोग दूंगी, जैसे एक एक बतासा दो लौंग, ठीक है। अगर आप जितने भी देवी देवता को करना चाहते हैं तो आप उन सबका एक एक बतासा देंगे, दो लौंग देंगे साथ में, ठीक है। तो ये आपको भोग में देना है और एक एक आपको हरी इलायची देनी है अपने उन देवी देवता के नाम से जिसको आप जागृत करना चाहते हैं। हरी इलायची के बाद उसमें थोड़ी थोड़ी सी, मतलब एक एक चुटकी आपको मिश्री डालते रहना है जिस जिस देवी देवता को जागृत करना चाहते हैं। और लास्ट में आपको थोड़े से चुटकी भर काले तिल डालने हैं, थोड़ी सी आपको पीली सरसों डालनी है और एक नींबू लेना है। नींबू काट के आपको, जैसे नींबू को काटोगे चक्कू से काट के जो नींबू का रस है पूरा निचोड़ के चारों तरफ एक बार आपको जोत अग्यारी पे घुमा देना है, उसको नीचे ही रख देना है, ठीक है। ये बस कार्य आप पाँच दिन करो, हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है। जिस भी देवी देवता को आप अपने घर में जागृत करना चाहोगे मात्र पाँच दिन के अंदर अंदर होगा, और ना हो तो मुझे बता देना, मैं वीडियो बनाना बंद कर दूंगी, लेकिन इतनी मैं गारंटी दे रही हूँ। माँ काली को जागृत करना चाहते हो तो माँ काली भी हो जाएगी, लेकिन इस तरीके से इस कार्य को पहले करो, इसी मंत्र का इस्तेमाल करो। तो चलिए भक्तों, हम मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आपका परिवार।